हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम chhole और paalak की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक कटोरी सफ़ेद वाले chhole लिया है, जिसको ओवरनाइट के लिए मैंने भिगो के रख दिया था। तो इसको हम उबाल लेते हैं। तो इसको डालेंगे हम कुकर में। जितना हमने chhole लिया है, पानी भी उसी कटोरी से एक कटोरी हम पानी लेंगे यहाँ, ताकि हमारा chhole पूरा डूब जाए पानी में। ये देखिए, अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो तेज पत्ता। तो यहाँ हम इसे ढक्कन लगा के उबलने के लिए रख देते हैं। तो इसे हम बंद करके फ्लेम के ऊपर, मैंने यहाँ गैस के ऊपर रख दिया है। ये देखिए, फ्लेम मैंने मीडियम साइज़ का रखा हुआ है। तो यहाँ तीन से चार सीटी लगाएंगे। तो यहाँ हमारा chhole उबल चुका है। तो इसको चेक कर लेते हैं। बहुत ही गर्म है, तो ध्यान से इसे दबा के हम देखेंगे chhole को। ये देखिए, बहुत ही इजीली ये पुश हो जा रहा है। तो यहाँ मैंने बटर लिया है, बटर का एक क्यूब लिया है, उसमें वेजिटेबल ऑयल डाला है एक टेबल स्पून। तो इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। और यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। तो प्याज को हमें कलर चेंज होने तक भूनना है। बटर में बनाने से ना एक बटर का एक अलग सा टेस्ट आता है, तो मैंने इसीलिए यहाँ पे बटर में इसे बनाया है। प्याज हमारा भून चुका है। तो यहाँ मैंने एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। अदरक लहसुन को अच्छे से हमें भून लेना है।
तो यहाँ हमारा अदरक लहसुन भी अच्छे से भुन चुका है। इसमें हम बाकी मसाले डालते हैं। तो यहाँ मैंने एक टीस्पून धनिया पाउडर लिया है, हल्दी हाफ टी स्पून, काली मिर्च हाफ टी स्पून, भुना हुआ जीरा हाफ टी स्पून और यहाँ काश्मीरी मिर्च लिया है मैंने हाफ टी स्पून। तो इन सबको अच्छे से हमें भून लेंगे। और यहाँ दो टमाटर को मैंने कद्दूकस कर लिया है तो वो डाल देंगे। तो यहाँ पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी हमें, टमाटर से ही हमारा थोड़ा पानी इसमें आ चुका है। तो मसालों को हमें लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए हमें भूनना है। अब इसमें हम डालेंगे ये एक टीस्पून मैंने अनारदाना के बीज लिए हैं जो सूखा हुआ है, जिसको मैंने कूट लिया है। इसको डालने से हमारे chhole हैं उसमें एक खटास आएगी, तो ये बहुत ही टेस्ट हमारा chhole का बढ़ा देगा। जब मसाले भुन जाए अच्छे से तो इसमें डालेंगे हम कसूरी मेथी। इसको भी अच्छे से हमें चला लेना है। मसाले भूनते हुए हमें सात से आठ मिनट हो चुके हैं। अब हम यहाँ chhole डाल देंगे। chhole में मैंने जो साबुत मसाले डाले थे वो निकाल दिया है, ये देखिए। तो इसको अच्छे से chhole को हम यहाँ मिला देंगे। मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। तो यहाँ मैंने paalak को उबाल के और इसे पेस्ट बना लिया था, तो वो paalak का पेस्ट जो है वो डाल देंगे।
और इसको अच्छे से मिला के हमें इसे भी लो फ्लेम पे पाँच से सात मिनट तक इसे हम पकाएंगे। paalak को हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो हमारा जो chhole और paalak की सब्ज़ी है उसका कलर चेंज हो जाएगा। तो ये हमारा chhole और paalak की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। तो इसमें हम तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ एक क्यूब बटर का लिया है और एक टीस्पून वेजिटेबल ऑयल। इसमें दो से तीन मैंने लहसुन की कलियाँ को लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। तो इसको हमें भून लेना है। लहसुन जब हल्का लाल हो जाए तो इसमें हम अदरक के स्लाइस जो है वो डालेंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको लंबे लंबे स्लाइस में मैंने कट कर लिया है। तो मैंने यहाँ फ्लेम बंद कर दिया है। तो ये हमारा chholepalak की सब्ज़ी तैयार है। इसमें हाफ टी स्पून काश्मीरी मिर्च लिया है, जिससे हमारा chhole का कलर और भी अच्छा हो जाएगा। तो ये तड़के के साथ ऊपर से हमें ये chhole में पूरे अच्छे से फैला देंगे। और बटर है तो बटरी टेस्ट भी आएगा। तो ये रहा हमारा cholepalak की सब्जी। आशा करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।